करें और मेरे हर अपडेट आपको मिले इसके लिए बेल आइकन जरूर दबाइएगा। मेरा ये चैनल सब्सक्राइब करें और मेरे हर अपडेट आपको मिले इसके लिए बेल आइकन जरूर दबाइएगा।
दोस्तों, एक आम यूट्यूबर की तरह प्रधानमंत्री का ये वीडियो न जाने आपके लिए क्या संदेश देता है। लोग अलग-अलग इसके मायने निकाल रहे हैं, लेकिन मेरे हिसाब से तीन मायने निकलते हैं इस वीडियो के। पहला मायना तो ये कि राहुल गांधी ने जिस तरह से सोशल मीडिया पे अपनी पैठ बनाई है, उसको देखते हुए प्रधानमंत्री के अंदर डर का माहौल ये वीडियो बता रहा है कि प्रधानमंत्री किस कदर डर गए हैं कि प्रधानमंत्री पद पर बैठे इंसान को एक यूट्यूबर की तरह अपना चैनल सब्सक्राइब करने की अपील करनी पड़ रही है और लोगों से कहना पड़ रहा है कि मेरा वीडियो देखिए। सबसे पहला तो राहुल गांधी का डर प्रधानमंत्री के चेहरे पर दिखता है। दूसरा, मुझे जो इसका मतलब निकलता वो ये निकलता है कि गोदी मीडिया जितना मर्जी हो हल्ला कर ले, कांग्रेस या इंडिया गठबंधन ने तो बाइकआउट किया ही, अब प्रधानमंत्री मोदी को भी गोदी मीडिया पर भरोसा नहीं रहा। अगर प्रधानमंत्री को गोदी मीडिया पर साढ़े नौ साल से जैसा भरोसा था तो सोशल मीडिया पे इतनी अपील नहीं करने की ज़रूरत पड़ती, क्योंकि गोदी मीडिया पे कभी देखा है प्रधानमंत्री को अपील करते हुए कुछ इस तरह की? सोशल मीडिया पे स्पेशल प्रधानमंत्री को अपील करनी पड़ गई। इसका मतलब साफ है कि गोदी मीडिया पे अब प्रधानमंत्री को भी भरोसा नहीं रहा कि ये कुछ कर पाएंगे उनके लिए। और अगर प्रधानमंत्री का भरोसा नहीं है तो समझिए पूरी सरकार का भरोसा नहीं है। मायने नंबर तीन, मायने नंबर तीन ये है कि जो मैं पिछले चार पाँच महीने से लगातार कह रहा हूँ वो बात मुझे इसमें सच होती नज़र आ रही है। वो ये है कि जो क्रिएटिव टीम है ना प्रधानमंत्री की, जितनी बड़ी लश्कर है, इतना बड़ा टीम है जो प्रधानमंत्री को नए नए आइडियाज़ देती थी, वो टीम अब आइडियाज़ के मामले पे बुरी तरह से कंगाल हो चुकी है। कोई आइडिया नहीं बचा है। वरना सोचिए, जिस नेता को आप विश्व गुरु कहते हैं और कहते हैं छिहत्तर प्रतिशत पॉपुलैरिटी के साथ दुनिया के सबसे पॉपुलर लीडर हैं, उन्हें इस तरह का आइडिया कौन दे सकता है कि आप इस तरह से यूट्यूब चैनल पर आप अपील कीजिए कि आपके वीडियोस को देखें। तो इसका मतलब वो आइडिया की जो फैक्ट्री है वो ख़त्म हो चुकी है, वो कंगाल हो चुकी है, उस फैक्ट्री में अब कोई प्रोडक्ट नहीं बचा है। यानी कि राहुल गांधी का सोशल मीडिया पे बढ़ता दबदबा आपकी परेशानी का कारण, गोदी मीडिया पे आपको भरोसा नहीं रहा और आपकी टीम आइडियाज़ का के मामले में कंगाल हो चुकी है। ये तीनों चीज़ें प्रधानमंत्री ने इस वीडियो के ज़रिए साफ बता दिया। अब हैरानी की बात यह है ना, देखिए प्रधानमंत्री के यूट्यूब चैनल पर एक सौ अस्सी लाख सब्सक्राइबर है, एक सौ अस्सी लाख सब्सक्राइबर हैं, जबकि राहुल गांधी के सिर्फ तीस लाख।
इतना फ़र्क है, 180 लाख और 30 लाख का सब्सक्राइबर है। लेकिन हैरानी की बात क्या है कि पिछले एक साल में खास करके भारत जोड़ो यात्रा के बाद राहुल गांधी का हर वीडियो प्रधानमंत्री के मुकाबले सात से लेकर दस गुना तक ज़्यादा देखा जाता है। जी हाँ, अगर किसी वीडियो पे प्रधानमंत्री के वीडियो पे हज़ार लोग देखने आते हैं तो उसी वीडियो पर राहुल गांधी के के वीडियो पर उसी दिन उसी वक्त तकरीबन सात से दस हज़ार लोग देख रहे होते हैं। इतना फ़र्क आ गया है। यहाँ तक कि जो संसद में भाषण दिए जाते हैं उसमें भी प्रधानमंत्री के मुकाबले राहुल गांधी के जो स्पीच है उसको ज़्यादा लोग सोशल मीडिया पर या राहुल गांधी के चैनल पर देखते हैं, रीट्वीट करते हैं, you Twitter पे देखते हैं, यूट्यूब पे देखते हैं, फेसबुक पे देखते हैं। तीनों प्लेटफॉर्म पे, चारों प्लेटफॉर्म पे राहुल गांधी ने प्रधानमंत्री को चित कर रखा है व्यूअरशिप के मामले में। भले ही सब्सक्राइब करके मामले में प्रधानमंत्री ज़्यादा आगे हैं, ज़्यादा के बहुत आगे हैं, लेकिन प्रधानमंत्री को भी ये बात समझ में आ गई, उनकी टीम को भी समझ में आ गई कि इम्पैक्ट तो दरअसल नंबर से नहीं होता, इम्पैक्ट ये है कि आपके चैनल को देखते कितने लोग हैं, वो बहुत मायने रखता है। इसीलिए YouTube पे भी आप देखते होंगे कि कई बार कुछ लोगों के सब्सक्राइबर तो 60 लाख, 70 लाख, 80 लाख है, लेकिन उनके चैनल पे व्यूज़ आ रहे होते हैं 4 लाख, 5 लाख उनके वीडियोस पे। और उसी तरह कई छोटे सब्सक्राइबर जिसके एक डेढ़ लाख या 2 लाख, 3 लाख सब्सक्राइबर होते हैं, उसके वीडियोस पे कई बार 20-20, 30-30 लाख व्यूज़ आते हैं। तो इम्पैक्ट इसको कहते हैं, इम्पैक्टफुल इसको कहते हैं, क्योंकि सब्सक्राइबर कई बार आपके एक फ्लो में बढ़ जाते हैं। जिस तरह से जब प्रधानमंत्री ने ऐलान किया कि वो सोशल मीडिया पर आ रहे हैं तो उनके भक्तजनों ने सब्सक्राइब कर लिया, लेकिन ये भी तय हो गया कि भक्तजन ही प्रधानमंत्री को सोशल मीडिया पे नहीं देख रहे हैं, नहीं फॉलो कर रहे हैं। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब यह है कि भक्तजनों में भी बहुत बड़ी तादाद अब राहुल गांधी की तरफ शिफ्ट होने लगी है। अब सवाल ये भी उठता है कि प्रधानमंत्री को अचानक से ये सोशल मीडिया क्यों याद आया, क्यों सोशल मीडिया पे अपील कर रहे हैं प्रधानमंत्री? इसका मतलब यही है कि गोदी मीडिया का अब दौर ख़त्म हो चुका है। जी हाँ, वही गोदी मीडिया जो हम जैसे सोशल मीडिया जो प्लेटफॉर्म वाले हैं, जिस पे प्रधानमंत्री आने की अपील कर रहे हैं, लोगों को फॉलो करने की अपील कर रहे हैं, हमें चिंदी मीडिया का नाम देते थे। जी हाँ, चिंदी मीडिया। अब उस गोदी मीडिया के मुंह पर प्रधानमंत्री ने इतना ज़बरदस्त चांटा मारा है, इतना ज़बरदस्त चमाटा मारा है कि देखिए, जिसे तुम चिंदी मीडिया कहते हो, प्रधानमंत्री खुद उस पे आ रहे हैं और प्रधानमंत्री कह रहे हैं कि मैं भी यूट्यूबर हूं, मुझे भी फॉलो कीजिए। कभी प्रधानमंत्री ने ये तो नहीं कहा कि मैं अपना चैनल खोल रहा हूं, मेरा चैनल देखिए। क्यों? इसलिए कि गोदी मीडिया की देखने वाले जो बच्चे भी हैं ना, वो आपकी खबरों पे विश्वास नहीं करते और ना ही आपके जो कहे नैरेटिव में फंसते हैं। लोग तो अब ज़्यादातर मुझे ऐसे लोग मिलते हैं जो कहते हैं कि हम तो एंटरटेनमेंट के लिए कई बार जो है न्यूज़ चैनल देख लेते हैं कि देखते हैं क्या ड्रामा चल रहा है। जी हाँ, न्यूज़ नहीं देखते, वो कहते हैं क्या ड्रामा चल रहा है। अब खबरों में ड्रामा शब्द लोग इस्तेमाल करने लगे हैं। इसलिए प्रधानमंत्री और उनकी टीम को ये बात समझ में आ गई कि गोदी मीडिया का अब इम्पैक्ट ख़त्म है, क्योंकि जैसे ही इंडिया अलायंस ने चौदह जहरीले एंकरों के बाइकआउट की घोषणा की। उसके बाद से उम्मीद कर रहे थे कि इससे तो बड़ा हंगामा हो जाएगा, कुछ हो जाएगा, कोई असर नहीं पड़ा। उल्टे लोगों में इसका अच्छा मैसेज गया कि ठीक है, अच्छा हुआ कम से कम जहरीले एंकरों का बाइकआउट तो किया। लोग तो कह रहे हैं कि चैनलों का भी बाइकआउट करो और एंकरों का भी बाइकआउट करो, लेकिन इससे बहुत पॉजिटिव असर पड़ा है। जी हाँ, कहीं आपने देखा कि इसको लेके कहीं नुकसान हुआ हो इंडिया अलायंस को? कोई नुकसान नहीं हुआ, बल्कि जो नुकसान हुआ वो चैनल वालों को हुआ, गोदी मीडिया को हुआ और सरकार को हुआ, क्योंकि सरकार के पास भी अब एक तरफा जो है वो ढोल बजाने के लिए दूसरी तरफ तो कुछ है नहीं। तो सरकार को अब समझ में आ रहा है कि यार ये मामला जरा इसके सहारे हम इस बार नैया पार नहीं लगा सकते, इसलिए सोशल मीडिया को पकड़ लो, जितना हो सके, जितना अभी मिल सके ले लीजिए सोशल मीडिया का आशीर्वाद। इसलिए प्रधानमंत्री को ही झोंक दिया, ना किसी मंत्री ने अपील की, ना गृह मंत्री ने अपील की, ना बीजेपी अध्यक्ष ने अपील की, सीधा प्रधानमंत्री से अपील करवा दी कि मेरे चैनल को फॉलो कीजिए और बेल आइकन का बटन दबाइए। अब इससे बड़ा मजाक किसी देश के प्रधानमंत्री के साथ क्या हो सकता है। इस बीच कांग्रेस ने भारत जोड़ो यात्रा का एक जो है टीज़र, जैसे फिल्म का टीज़र लॉन्च होता है उस तरह का एक टीज़र लॉन्च करके, भारत जोड़ो यात्रा टू का टीज़र लॉन्च करके ये तो बताया है कि भारत जोड़ो यात्रा टू होने वाली है, लेकिन इस टीज़र के जरिए प्रधानमंत्री और बीजेपी की जो है वो दिक्कतें हैं और बढ़ा दी, उनकी परेशानी और बढ़ा दी, क्योंकि भारत जोड़ो यात्रा एक के बाद जो पूरा बदलाव आया, अगर भारत जोड़ो यात्रा टू होती है तो उसके बाद स्थितियां और कैसी बदल जाएगी, ये भी एक कारण मुझे लगता है कि प्रधानमंत्री को इस तरह से सोशल मीडिया पे आके अपील करनी पड़ी, क्योंकि राहुल गांधी की जो यात्रा है आपको मालूम है वो गोदी मीडिया में तो कहीं दिखेगी नहीं, जो दिखेगी वो सोशल मीडिया पे दिखेगी और सोशल मीडिया पे इतना दिखेगी कि भारत जोड़ो यात्रा एक से कहीं ज़्यादा, मेरे को लगता है भारत जोड़ो यात्रा से डबल कवरेज उसको सोशल मीडिया पे मिलेगी। लोग बहुत आतुर हैं भारत जोड़ो यात्रा टू वर्जन देखने के लिए, और वो दिखेगा कहाँ? सोशल मीडिया पर। और अगर सोशल मीडिया पर भारत जोड़ो यात्रा टू पहले से भी ज़्यादा इम्पैक्ट छोड़ने में कामयाब हो गई तो फिर प्रधानमंत्री के चाहे जितने मर्जी भाषण हो जाएं, सोशल मीडिया पे आज की डेट में कोई देखने वाला नहीं है और गोदी मीडिया पे लोगों को भरोसा नहीं है। और रही तीसरी बात, जो मैंने आपको तीसरा पॉइंट बताया कि आइडियाज़ की फैक्ट्री में कंगाली का माहौल है, वो तो आप जो अभी विधानसभा चुनाव हो रहे हैं उससे भी आप लगा सकते हैं कि प्रधानमंत्री इक्यावन मिनट के भाषण में चवालीस बार कांग्रेस का नाम लेते हैं। वहीं से आइडिया आपको समझ में आ जाता है कि प्रधानमंत्री के पास बोलने के लिए कुछ नहीं है, क्योंकि उनकी टीम के पास लिखने के लिए कुछ नहीं है। बिना लिखे प्रधानमंत्री कुछ बोलते नहीं है, आपको मालूम है बिना टेलीप्रॉम्प्टर के कुछ नहीं बोलते हैं। बिना बिना टेलीप्रॉम्प्टर के जब कोशिश करते हैं तो अक्सर उनकी ज़ुबान लड़खड़ा जाती है। तो ऐसे में मंत्रियों को, सांसदों को विधानसभा चुनाव में उतार रहे हैं, चेहरे बदल रहे हैं, पुराने चेहरों के साथ इस तरह का जो है वो साइड कर रहे हैं, ये सब के सब आइडिया की कंगाली का ही नतीजा है। क्योंकि आइडिया की जब कंगाली नहीं होती, जब इंसान को समझ नहीं आ रहा था ना कि मुझे करना क्या है, तो इसी तरह से चारों तरफ हाथ पैर मारने की कोशिश करता है और उसके चक्कर में इंसान और ज़्यादा डूबता जाता है। और एक चीज़ और जो मैं अक्सर कहता हूँ कि जब खुद आप अहम के शिकार हो ना कि मैं हूँ तो सब कुछ है, मैं नहीं तो कोई कुछ नहीं है ना, तो उसके चक्कर में भी ना खुद तो डूबते ही हैं सनम, पार्टी को भी डूबो बैठते हैं। अब देखिए जब पार्टी में वरिष्ठ नेताओं की किस तरह से, आप ये वीडियो देखिए, गृह मंत्री अमित शाह वसुंधरा राजे के साथ किस तरह का व्यवहार है कि वसुंधरा राजे सिंधिया को, वसुंधरा राजे को जो नमस्ते तक या हाथ जोड़कर अभिवादन तक जो है वो स्वीकार नहीं किया जाता गृह मंत्री की तरफ से, बल्कि उनके हाथ से गुलाब भी ऐसे छीन लिया जाता है जैसे कोई आम आदमी। और वसुंधरा राजे जो कि अमित शाह और नरेंद्र मोदी दोनों से राजनीति में सीनियर हैं, उनके साथ अगर ऐसा व्यवहार करते हैं तो ये ऐसा नहीं है कि ये आपका अहम ही बताता है, आपके पार्टी कैडर को भी संदेश देता है कि आपके अहम के चक्कर में सब नेताओं की लुटिया डूब रही है। क्योंकि अभी बीजेपी के अंदर खुद बीजेपी के लोग ये सवाल पूछने लगे हैं कि अगर ऐसा ही चलता रहा तो मोदी के बाद बीजेपी का क्या होगा, क्योंकि मोदी हमेशा तो रहने वाली नहीं है ना, ज़्यादा से ज़्यादा एक टर्म और रहेंगे, उसके बाद अगर इसी तरह से क्षेत्रीय नेताओं को ख़त्म करते रहेंगे तो उसके बाद बीजेपी को चलाएगा कौन। खैर ये बात बीजेपी की थी, अब बीजेपी जाने उनका सिर दर्द है कैसे करते हैं, जो आज हुआ था वो मैंने आपको बता दिया। लेकिन दूसरी तरफ एक घटना जो पंजाब में हुई है वो इंडिया अलायंस के लिए अच्छी खबर नहीं है। ये है पंजाब में कांग्रेस के विधायक सुखपाल सिंह खैरा, जो कांग्रेस के किसान मोर्चा के अध्यक्ष भी हैं, राष्ट्रीय अध्यक्ष, उन्हें पंजाब की आम आदमी पार्टी सरकार ने एक भ्रष्टाचार के मामले में गिरफ्तार किया आज। सुनिए पहले खैरा जी क्या कह रहे हैं।
ਮਹਿਤਾਬ ਮੇਰਾ ਬੇਟਾ ਪਿੱਛੇ ਆ ਇਹਨਾਂ ਤੋਂ ਸੰਪਰਕ ਕਰ ਸਕਦੇ। ਕੋਈ ਆ- ਇੱਕ ਮਿੰਟ
ਮੈਂ ਆਵਾਂ? ਇੱਕ ਮਿੰਟ, ਹੁਣ ਪੁੱਛ ਤਾਂ ਲੈ।
ਦੋਸਤੋ, ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਆ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੰਗਲ ਦਾ ਰਾਜ, ਬਦਲਾਖੋਰੀ ਦਾ ਰਾਜ, ਕਿਉਂਕਿ ਭਗਵੰਤ ਦਾ ਮੈਂ ਮੁਖਾਲਫਤ ਕਰਦਾ ਆ, ਮੇਰੇ ਖਿਲਾਫ ਕਰ ਰਿਹਾ। ਮਹਿਤਾਬ ਮੇਰਾ ਬੇਟਾ ਪਿੱਛੇ ਆ, ਇਹਨਾਂ ਤੋਂ ਸੰਪਰਕ ਕਰ ਸਕਦੇ। ਕੋਈ ਆ- ਇੱਕ ਮਿੰਟ।
ਮੈਂ ਆਵਾਂ? ਇੱਕ ਮਿੰਟ, ਹੁਣ ਪੁੱਛ ਤਾਂ ਲੈ।
अब खैरा की इस गिरफ्तारी पर कांग्रेस ने बहुत तीखी प्रक्रिया जो है वो जाहिर की है। कांग्रेस ने और सुप्रिया श्रीनेत ने भी कहा है कि ये आवाज़ दबाने की कोशिश की जा रही है, विपक्ष को दबाने की कोशिश की जा रही है। जैसे दिल्ली में मोदी सरकार दबाने की कोशिश करती है, पंजाब में आम आदमी पार्टी की भगवंत मान की सरकार विपक्ष की आवाज़ दबाने की कोशिश की रही है और कांग्रेस इसको आसानी से नहीं मानेगी। लेकिन साथ ही एक तस्वीर भी शेयर की है कि देखिए कुछ दिन पहले दिल्ली में आपके साथ जो हो रहा था उस विधेयक के खिलाफ वोट देने के लिए बीमार पूर्व प्रधानमंत्री ऐसी तबीयत खराब होने के बावजूद संसद में पहुंचे थे आम आदमी पार्टी का साथ देने के लिए, और वही आम आदमी पार्टी पंजाब में कांग्रेस के राष्ट्रीय किसान नेता, किसान विंग के नेता को गिरफ्तार करके जेल में डाल रही है। वो भी तब जब आप कोशिश कर रहे हैं कि इंडिया गठबंधन में समन्वय बनाने की कोशिश करें, और सबसे बड़ा पेच सीट बंटवारे में आम आदमी पार्टी और कांग्रेस के बीच में ही है, वो भी पंजाब, दिल्ली और गुजरात को लेकर। ऐसे में आम आदमी पार्टी अगर ऐसी हरकत करती है तो फिर जो कांग्रेस की जो पंजाब यूनिट जो कह रही है उस बात पे हाई कमान को मानना ही पड़ेगा। पंजाब कांग्रेस की यूनिट कह रही है कि हम किसी भी हालत में आम आदमी पार्टी के साथ नहीं जाना चाहिए, दिल्ली यूनिट भी यही कह रही है, गुजरात यूनिट भी यही कह रही है। तो क्या कांग्रेस हाईकमान अपनी पंजाब यूनिट की बात मानेगी अब, या फिर अभी भी इस ये ऐसी हरकत होने के बावजूद भी क्या आम आदमी पार्टी के साथ सीट शेयर करेगी? क्योंकि कांग्रेस का ये कहना है कि पंजाब में इस वक्त लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन, जो हालत पंजाब में जिस तरह की ख़राब है, उसके बाद मौजूदा सरकार के खिलाफ वहाँ बहुत रोष है और कांग्रेस ने लोकसभा चुनाव में हमेशा अच्छा किया है वहाँ पर। अगर पंजाब आम आदमी पार्टी के साथ मिल जाती है तो फिर जो अकाली दल है जो ऑलमोस्ट अब सिकुड़ गया है, बहुत कम जगहों पे बचा है, और उसके साथ अगर बीजेपी भी आ जाती है शहरी इलाकों में तो उन्हें सांस लेने की जगह बन जाती है। इसलिए आम आदमी पार्टी और कांग्रेस को अलग-अलग ही लड़ना चाहिए। हाँ, दिल्ली में आपको आम आदमी पार्टी की वजह से थोड़ा नुकसान हो सकता है, गुजरात में कुछ सीटों में नुकसान हो सकता है, लेकिन पंजाब की तेरह सीटों में आपको फ़ायदा होगा। तेरह में से अगर आठ सीट भी कांग्रेस निकाल जाती है वहाँ पर तो बहुत बड़ा आंकड़ा होता है। लेकिन अब सारा दारोमदार वो है जो कोऑर्डिनेशन कमेटी बनी है, जो इंडिया अलायंस की कोऑर्डिनेशन कमेटी बनी है, और बाकी सीडब्ल्यूसी में है, मल्लिकार्जुन खड़गे पे है, राहुल गांधी पे है, सोनिया गांधी पे है, जो भी थिंक टैंक है उन पे है कि क्या करना है। अगर आम आदमी पार्टी इसी तरह की हरकत करती रहेगी तो फिर चलेगा कैसे मामला आगे। दरअसल यहाँ मैं आपको बताना भूल गया कि सुखपाल सिंह खैरा पे जो कार्रवाई की गई है, कांग्रेस का कहना है कि इसलिए की गई कि सुखपाल सिंह खैरा खैरा आम आदमी पार्टी की जो सरकार की जो फाइनेंशियल गड़बड़ियां हैं उसको लेके अक्सर वोकल रहते हैं, उनके खिलाफ अक्सर सबूत समेत जो है वो बयान देते हैं। अभी राघव चड्ढा जो उनके सांसद है, उनकी शादी पे जो खर्च हुआ है उसको लेके भी सुखपाल सिंह खैरा ने खूब बयान दिए थे। तो उसके बाद से जो है आम आदमी पार्टी की सरकार उनके खिलाफ हो गई और सुखपाल सिंह खैरा को गिरफ्तार कर लिया। तो इसका मतलब ये है कि अगर आप गठबंधन में हैं तो ज़बान चुप रखिए, अपनी राजनीति को भूल जाइए, ऐसा तो हो नहीं सकता ना। इसलिए मुझे लगता है कि ऐसी हरकतें अगर आम आदमी पार्टी की तरफ से होंगी तो फिर इंडिया अलायंस के लिए अच्छी खबर नहीं है। क्योंकि इंडिया अलायंस में मैंने कहा ना, जो अमित शाह की एक बात मुझे बहुत सही लगती है कि अमित शाह ने जब कहा ना कि जब भी मौका मिलेगा अरविंद केजरीवाल सबसे पहले इस इंडिया अलायंस से बाहर निकलेंगे, तो कभी-कभी मुझे उनकी बात सही लगती है। क्योंकि अरविंद केजरीवाल का जो या आम आदमी पार्टी का जो हाल फिलहाल में आचरण रहा है ना, तो वो भरोसे लायक नहीं है। ऐसे में हो सकता है कि केजरीवाल साहब सीट पे अगर कांग्रेस नहीं झुकने को तैयार हुई, जो उनकी डिमांड मानने को तैयार नहीं हुई, तो इंडिया अलायंस से बाहर निकल के फिर मायावती, केसीआर इन सबको मिला के कोई तीसरा फ्रंट खड़ने की खड़ा करने की कोशिश कर सकते हैं। लेकिन कोशिश अभी ये है कि वो ना हो, केजरीवाल को भी जो है नीतीश कुमार संभालने की कोशिश करें। लेकिन जब मैंने कहा ना, जब ये पंजाब जैसी हरकत होगी तो फिर कांग्रेस के लिए मुश्किल हो जाएगा केजरीवाल के साथ आगे बढ़ना। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूं कि आपको छोटा सा वीडियो पसंद आएगा। पसंद आया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा और कमेंट करना मत भूलिएगा। नमस्कार।